अधिर को लेकर मुस्लिम पक्ष का दावा है कि साल 2006 में यहाँ पर जबरदस्ती शिवलिंग रखा गया मुस्लिम पक्ष आलमगीर परिसर में कोई मंदिर मौजूद नहीं है ये उनकी ओर से कहना है बड़ी खबर इस वक्ति हम आपको बता रहे हैं मुस्लिम पक्ष का दावा है कि साल 2006 में यहाँ पर जबरदस्ती शिवलिंग रख दिया गया स्थापना उसकी कर दी जाती है उसके बाद पूजा शुरू कर दी गई और इंदू पक्ष का दावा है कि जो स्थम वहां पर मौजूद है उन पर चिंड मौजूद है जो यह साबित करते हैं कि मंदिर था मंदिर नहीं है चुली क्या था कि 2006 में कोई भी आ जाके देखेगा तो वो तो नंगी आखों से दिख रहा है कि वहां शूरिंग है लेकिन इतियाज भी है कोटवाडी में तिवहार रिष्टर मौजूद है उसमें रेकार्ड्स मौजूद है रेकार्ड कहां चले जाएंगे कि 2006 में वहां पर एक फुवारा था फुवारे का उपर उर्था उसका आकार्ड दूसरा था वो गिर गया उसमें जवर्दस्ति आप फोर्सिबली वहां को चीज लगा दें फिर एक सम्झोधा कर लें कि रहे ठीक है चलिए हमारा है हम लोगों ने भी कहा कि चलो भाई ठीक ह है इनकी आस्था है इनको रहने तो ऐसे करते हैं इससे क्या मतलब है कि वह जगात कि शुष मंदिर हो जाएगा